साथियों नमस्कार, मैं हूं अनुज शर्मा और aroma chemistryclasses पर आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। एक बात जरूर ध्यान दीजिए कि एग्जामिनेशन कोई सा हो लेकिन नजर हर किसी पर रहनी चाहिए। तैयारी किसी भी एग्जामिनेशन की आप कर रहे हो लेकिन फिर भी मैं सलाह दूंगा कि नजर हर एग्जाम पर रहनी चाहिए। gic pre पर नजर आपकी जरूर बनी रहनी चाहिए। लेकिन बात यहां पर यह नहीं है आज कि आखिरकार gic का एग्जाम कब होगा, वैकेंसीज कब आएंगी। ये तो निश्चित है कि अगले साल वैकेंसीज आएंगी। सन 2025 में gic की वैकेंसीज आना है निश्चित है। लेकिन हम आज चर्चा करेंगे इस बात पर कि आखिरकार gic की प्रिपरेशन, अगर gic का प्री एग्जामिनेशन निकालना है तो आखिरकार उस एग्जाम को निकालने के लिए हम लोगों को कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए, किस किताब पर हमारी नजर होनी चाहिए, हमारा मुख्य बिंदु ये है। तो आपका स्वागत और अभिनंदन है aroma chemistryclasses पर, और हम लोग बात कर रहे हैं आज gic pre examination में यूज होने वाली केमिस्ट्री की किन किताबें, कौन कौन सी किताबें पढ़ने पर gic हमारा निकल जाएगा। तो gic examination अगर प्री निकालना है तो बहुत किताबें आपको नहीं पढ़नी। एक सबसे इंपॉर्टेंट किताब है जो सभी के पास होती है, जिसका नाम है NCERT। NCERT is the best book to crack GIC pre examination, तो ये बात आप ध्यान दीजिए। लेकिन हमने देखा है कि अक्सर लोग gic के लिए बहुत सारी किताबें, बहुत सारा मटेरियल कलेक्ट करते हैं, लेकिन मैं आपको सलाह दूंगा कि आप केवल NCERT जो ओल्ड सिलेबस की है, जिसमें क्लास 12th में सॉलिड से लेकर केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ तक चले जाते हैं, और 11th की बुक में शुरुआत सम बेसिक कंसेप्ट से और एनवायरमेंटल केमिस्ट्री तक होती है, उस किताब को आपको पढ़ना है। वही किताब आपके लिए फायदेमंद होगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सर हमें यह पता रहे तो ये तो हम डेली ही पढ़ते हैं, NCERT बच्चों को पढ़ाते हैं, इसमें कौन नई बात है, तो मैं आपको जरूर ये बताऊंगा कि आप भले NCERT daily पढ़ते हो, भले NCERT daily बच्चों को पढ़ाते हो, NCERT के सब क्वेश्चन आपको रट गए हों, लेकिन NCERT एक वो किताब है जिसका पन्ना जितनी बार पढ़ोगे वो हर पन्ना अपने में किताब बनता चला जाएगा।
एनसीईआरटी उठाइए और उसमें देखिए कि कितनी महत्वपूर्ण चीजें आपको कई बार स्लिप हो जाती हैं और तब पता लग पाती हैं कि जब आप पढ़ाने लगते हो, अरे यार ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं था, ये ऐसा भी था एनसीईआरटी, यार बताओ मैं जब पढ़ रहा था तो मैंने यार ध्यान नहीं दे पाया और देखो कितनी बढ़िया चीज यहां पर निकल करके आई। तो साथियों ये बात जरूरी कि एनसीईआरटी की हर लाइन अपने में एक किताब है, हर पेज अपने में एक पूरा ग्रंथ मान के चलिएगा। अगर केमिस्ट्री के पूरा निचोड़ रखा जाए एनसीईआरटी में तो इसमें कोई जो है दो राय नहीं है और मैं उसको ही प्रेफर करता हूं। gic lecturer ग्रेड का एग्जामिनेशन प्री और मेन में होता है। प्री अगर एग्जामिनेशन निकालना है तो हमारे बहुत सारे मित्र हैं जो सेलेक्ट हुए हैं, वो आपको बताएंगे, जिन्होंने एनसीईआरटी को बढ़िया पढ़ के ढंग से निकाला है और आज वो gic में लेक्चरर हैं। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि अगर आपको gic का प्री एग्जामिनेशन निकालनी है तो प्रैक्टिस किसी भी किताब से करिए, लेकिन थ्योरेटिकल कंसेप्ट पढ़ने के लिए NCERT is the best book, लेकिन ओल्ड पैटर्न की। तो इस पैटर्न पर जाकर के बढ़िया ढंग से तैयारी कर लीजिए। मैं तो 100% कहता हूं कि आप सेलेक्ट हो जाएंगे, निश्चित तौर पर आप उस मार्जिन को पार कर जाएंगे जिस मार्जिन पर जाकर के पीजीटी क्वालिफाई करना होता है gic pre examination का। तो आप बहुत ज्यादा किताबों के चक्कर में ना पड़ें, ये ढेर किताबों का इकट्ठा ना करें, इतना बड़ा बंडल लेकर के किताबों का ना घूमें। केवल 4 एनसीईआरटी की किताबें आपकी जिंदगी बदल सकती हैं। तो आखिरकार ये 4 एनसीईआरटी की किताबों में जो अंदर डेप्थ में लिखा रहता है, जो अंदर एक्सप्लेनेशन में लिखा रहता है, जो अंदर एप्लीकेशंस में लिखा रहता है, जो अंदर रिएक्शंस की मैकेनिज्म में लिखा रहता है, जो बॉक्सेस में आपको अलग से सेपरेट दिया जाता है, वो खुद में भी एक क्वेश्चन है। आप एक बार पढ़ करके तो देखिए, एक बार एनसीईआरटी की एक एक लाइन पढ़ लीजिए, एनसीईआरटी की एक एक लाइन पढ़ लीजिए, gic pre आपका 100% निकल जाएगा। कोई टेंशन नहीं लेनी है, ना कोचिंग, ना ट्यूशन और ना ही आपको दूसरी किताब खरीदने की जरूरत है। केवल एनसीईआरटी पढ़िए, बस एक प्रैक्टिस का सेट आप कोई सा ले लीजिए, वही प्रैक्टिस का सेट आपके लिए परफेक्ट हो जाएगा और आप gic pre का एग्जामिनेशन निकाल लेंगे। तो अभी से क्यों नहीं gic पर फोकस किया जाए? अगर हम यूपी पीजीटी की भी तैयारी कर रहे हैं, DSSSB की भी कर रहे हैं, bpsc की भी कर रहे हैं, नवोदय केंद्रीय विद्यालय किसी की भी तैयारी कर रहे हैं आप, तो फिर इसमें क्या समस्या है कि एक बार एनसीईआरटी पढ़ ली जाए और वो एनसीईआरटी सभी में फायदेमंद हो जाएगी? इसमें कौन बुराई है? तो कोई बुराई नहीं ना। तो फिर पढ़ डालिए एक बार बढ़िया ढंग से एनसीईआरटी के दोनों वॉल्यूम, 12th के और दोनों वॉल्यूम 11th के। फिर देखिए अपने अंदर क्या परिवर्तन आता है, जलवा होगा भाई साहब। जीआईसी का लेक्चरर होना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि वो एक अपने में 100% गवर्नमेंट जॉब मानी जाती है, जबकि एडेड में 100% गवर्नमेंट नहीं, सेमी गवर्नमेंट में जाते हैं आप। तो फिर आप जीआईसी ज्वाइन अगर करना चाहते हैं, जीआईसी के एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन भी करना चाहते हैं, तो फिर दिक्कत किस बात की है? अगर तैयारी आज से होगी तो अगले साल 2025 में वैकेंसी जरूर आएगी जीआईसी की, और 25 में आप एग्जाम देके क्वालिफाई हो जाएंगे, टनाटन मस्त आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो फिर आप अभी से एक प्लान कर लीजिए, लगा लीजिए एक बार एनसीईआरटी के एक एक पेज बढ़िया ढंग से, और अगर एक एक पेज आपने पढ़ लिया तो फिर आप ये मान लेना कि आपकी तैयारी एकदम परफेक्ट हो गई है और आप दूसरी किताबों के चक्कर में बिल्कुल नहीं फंसे, ना किसी मॉडल पेपर, कुछ नहीं करना है। पुराने अगर जीआईसी के जो एग्जामिनेशन के पेपर्स हैं वो लगा सकते हो, और बाकी आपको मेन के लिए, जैसे मैंने पिछली बार बहुत सारे बच्चों को बताया कि कहां से क्वेश्चंस आएंगे, कौन कौन क्वेश्चन तैयार कर लो, आए थे लोगों ने जीआईसी निकाल दिया, पूछ लीजिए उनसे, वो लोग खुद ही इस बात के गवाह हो जाएंगे, किसी दूसरे के पास जाने की जरूरत नहीं है। तो फिर इंतजार किस बात का, शुरुआत करिए एनसीईआरटी के हर पेज पर लिखी उस कहानी को जो आपकी कहानी बदल देगी, आपका जीवन बदल जाएगा, क्योंकि जीआईसी लेक्चरर ग्रेड का जो जॉब है वो वाकई में काबिले तारीफ। तो फिर यूपी पीजीटी की तैयारी के साथ जीआईसी पर नजर बनाए रखिए, क्योंकि 2025 में मौका आपको जरूर मिलेगा, है ना। तो वीडियो दोस्तों तक बता दीजिएगा कि इंफॉर्मेशन जरूर रखें, तैयारी जरूर रखें, कब निशाने पर हमारा शिकार आएगा ये तो वक्त बताएगा। अपने तर्कस में तीर तैयार रहना चाहिए। Thank you.